सुनना ये हमारे शरीर की पांच चेतनाओं में से एक चेतना है। कान एक बहुत ही बढ़िया अवयव है जो मानव और प्राणियों को आसपास की ध्वनि सुनने के लिए सहायता करता है। आवर्तन के आधार पर हम ध्वनि का वर्गीकरण कर सकते हैं। जिस ध्वनि का आवर्तन 20 हर्ट्ज से कम होती है उसे अश्रव्य ध्वनि कहते हैं, जबकि 20,000 हर्ट्ज से अधिक आवर्तन वाली ध्वनि को पराश्रव्य ध्वनि कहते हैं। स्वस्थ मनुष्य को सुनाई देने वाली ध्वनि 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच में होती है और सामान्यतः जिसे श्रव्य ध्वनि कहते हैं। वृद्ध होने पर व्यक्ति उच्च आवृत्ति की ध्वनि सुनने की क्षमता खो देता है। मध्यम आयु की व्यक्ति को सुनाई देने वाली सर्वोच्च आवर्तन केवल 12 किलोहर्ट्ज से 14 किलोहर्ट्ज होती है। जब मरीज के सुनने का परीक्षण होता है, ध्वनि चिकित्सक ऑडियोग्राम इसे पूर्ण करता है। ऑडियोग्राम एक आलेख होता है जो श्रवण परीक्षा का परिणाम दिखाता है। ऊंचे ध्वनि सुनाई देने के लिए वह कैसे अलग-अलग आवर्तन में होने चाहिए तुम्हें दिखाता है। अश्रव्य ध्वनि, जिसे निम्न आवर्तन ध्वनि कहते हैं, वह 20 हर्ट्ज की आवर्तन से भी कम होती है, जो कि मानव के सुनने की क्षमता का न्यूनतम स्तर है। प्राकृतिक अथवा मानव निर्मित स्रोत के कारण अश्रव्य ध्वनि निर्माण हो सकते हैं। लोग इस ध्वनि का उपयोग भूचाल की जांच, पाषाण और पृथ्वी के नीचे के पेट्रोलियम की जांच के लिए करते हैं। हाथी अश्रव्य ध्वनि निर्माण करते हैं जो कठोर जमीन में से जाती है और उनके झुंड के दूसरे हाथियों को पैरों के माध्यम से महसूस होती है। वह सैकड़ों किलोमीटर दूर होने पर भी यह मुमकिन होता है। अश्रव्य ध्वनि बड़े अंतर पर पहुंचने की क्षमता रखते हैं। पराश्रव्य ध्वनि के तरंगों की आवृत्ति 20,000 हर्ट्ज के ऊपर होती है, जो मनुष्य के सुनने का उच्चतम स्तर है। पराश्रव्य ध्वनि के भौतिक गुण श्रव्य ध्वनि से अलग नहीं है, परंतु मानव उसे सुन नहीं सकता है। यह क्षमता व्यक्ति के अनुसार बदलती है और स्वस्थ युवाओं में ये लगभग 20,000 हर्ट्ज होती है। तुम फ्रीक्वेंसी जनरेटर, आवर्तन जनक अथवा वैसा ही एक ऐप का उपयोग करके विविध आवर्तनों को सुन सकते हो। सारांश, आवर्तन के आधार पर अश्रव्य ध्वनि और पराश्रव्य ध्वनि ऐसे ध्वनि के दो प्रकार होते हैं। हमारे नित्य जीवन में इनका उपयोग होता है। इनके प्रकार के बारे में और ढूंढो। कृति।
भीड़ की जगह पर ध्वनि प्रदूषण कैसे नापा जाता है ये खोजो। श्रवण यंत्र के दुकान को भेंट दो और श्रवण यंत्र या उससे संबंधित वस्तुओं के बारे में जानकारी प्राप्त करो। स्थानिक सरकारी संस्थानों को भेंट देकर तुम्हारे विभाग में ध्वनि प्रदूषण के बारे में क्या कानून है, इसके बारे में जान लो।